जय श्री राम, जय bageshwar dham. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को पूज्य गुरुजी द्वारा बताए गए ब्रह्म मुहूर्त में उठकर बोले जाने वाले मंत्र के बारे में बताऊंगी, जिसे एक बार ही ब्रह्म मुहूर्त में उठने के पश्चात आपको बोलना है। चाहे आपका कितना ही बड़ा दुर्भाग्य क्यों ना हो दोस्तों, वह तुरंत ही सौभाग्य में बदल जाएगा। जीवन में आपके सिर्फ सुख ही सुख होगा। दोस्तों, ब्रह्म मुहूर्त का जो समय होता है वह सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस समय संसार में दैविक शक्तियां वातावरण में चारों तरफ फैल रही होती हैं, वातावरण में चारों तरफ हावी हो रही होती हैं। इसलिए आप ब्रह्म मुहूर्त में उठने का प्रयास करें। लेकिन किसी न किसी कारणवश अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में नहीं उठ पाते हैं तो आप सूर्योदय से पहले उठने का प्रयास करें, यानी कि 5 से 6 बजे आप उठने का प्रयास जरूर करें। और सुबह जब आप उठते हैं तब आपको बेड से नीचे नहीं उतरना है। बेड पर बैठे-बैठे ही इस मंत्र का उच्चारण करना है। अगर आप इस मंत्र का उच्चारण ब्रह्म मुहूर्त में करते हैं तो इसका जो चमत्कारी प्रभाव है वह इतना शीघ्र आपको देखने को मिलेगा कि वो आप सोच भी नहीं सकते हैं। लेकिन अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में नहीं उठ पाते हैं तो 5 से 6 बजे के बीच आप कैसे भी करके उठ जाएं, बेड पर बैठें और बैठे-बैठे इस मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं। आपको मैं बता दूं कि ब्रह्म मुहूर्त का जो समय होता है वह 3 से 5 बजे के बीच का होता है। यदि आप 3 से 5 बजे के बीच उठकर इस मंत्र का जाप करते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों, आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। इस मंत्र का उच्चारण आपको बार-बार लगातार करते रहना है, तभी आपको इसका तुरंत प्रभाव देखने को मिलेगा। 1 या 2 दिन में उच्चारण करने से कुछ नहीं होता। यह बहुत ही शक्तिशाली मंत्र है। तो इस मंत्र को जानने से पहले आप एक बार इस चैनल को subscribe कर दें। अगर आपको हमारी आवाज़ पसंद आ रही है तो लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय बालाजी महाराज जरूर लिखें। तो आइए जानते हैं वह मंत्र कौन सा है। इस मंत्र को आप चाहें तो कहीं लिख लीजिए या फिर याद कर लीजिए। अगर आप लिख लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। ध्यान से सुनिए। ब्रह्म मुरारी त्रिपुरांतकारी भानु शशि सुतो बुधश्च गुरुश्च शुक्र शनि राहु केतव सर्वग्रहा शांति करा भवंतु।
ये मंत्र आपको याद कर लेना है या फिर आपको लिख लेना है। इस मंत्र का अर्थ है कुछ इस प्रकार से: ब्रह्मा, विष्णु और भगवान भोलेनाथ के साथ सूर्य, चंद्रमा, मंगल, सूत, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, राहु और केतु सभी ग्रहों की शांति करें। दोस्तों, यह नवग्रह को शांत करने का मंत्र है। यदि आपको जीवन में किसी भी प्रकार का दोष है, किसी भी प्रकार की परेशानी है, तो आप इस मंत्र का बस जाप कर दें। आप किसी भी समस्या से परेशान हैं तो ऐसे में इस मंत्र का उच्चारण मात्र आपके पूरे जीवन को बदल के रख देगा। अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में इसे करते हैं तो यकीन मानिए यह मंत्र ब्रह्मास्त्र का काम करेगा और आपकी सभी प्रकार की समस्याओं को समाप्त कर देगा, क्योंकि ये जो मंत्र है वो ग्रहों को आपके अनुकूल बनाता है, उनका प्रभाव आपके जीवन पर डालता है। इस मंत्र के उच्चारण से सभी देवी देवताओं के साथ नव ग्रहों में विशेष प्रकार की दृष्टि आपको प्राप्त होती है। ये मंत्र इतना ताकतवर है कि आपकी आत्मा का सीधा संबंध आपके देवी या देवता से करवाता है। इसलिए आप इस मंत्र को रट लें और रोज सुबह में ब्रह्म मुहूर्त में या फिर 5 से 6 बजे के बीच में आप इस मंत्र का उच्चारण करें। आपको कुछ नहीं करना है, बेड पर बैठे हुए ही बस ये मंत्र आपको बोल देना है और आपकी सभी समस्याएं तुरंत समाप्त हो जाएंगी। तो ये बहुत ही छोटा सा वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाया है ताकि आपको जल्दी चीज़ें समझ में आ जाए। तो अगर आपको इसी तरह की और भी जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल को subscribe जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलें क्योंकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री राम, जय bageshwar dham sarkar.